Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में लॉन्ग अम्ब्रेला गाउन की cutting और stitching करना बताएंगे बिल्कुल आसान तरीके से। तो मैंने फोर मीटर का क्रेप फैब्रिक लिया है और हाफ मीटर का प्लेन वाइट फैब्रिक लिया है। इस फैब्रिक को सिर्फ टॉप पार्ट पर अटैच कर लेंगे। पहले इनर के फैब्रिक पर गाउन के टॉप पार्ट की मार्किंग कर लेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये साइड फोल्डेड साइड है और दूसरी साइड ओपन साइड है और फोर लेयर में है। गाउन के टॉप पार्ट की रेडी लेंथ फोर्टीन इंच है। एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे मार्जिन के लिए, वह सिलाई में चला जाएगा तो इसकी लेंथ फिफ्टीन इंच ले ली है। अब शोल्डर की मार्किंग करेंगे। फोल्डेड साइड से शोल्डर सेवन इंच पर मार्किंग कर लेंगे। अब इस मार्किंग पर टेप रखेंगे। आर्म होल भी सेम सेवन इंच पर मार्किंग कर लेंगे। अब दोनों पॉइंटों को मिला लेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। दो से तीन इंच मार्किंग को आगे की तरफ बढ़ा देंगे। अब इस कॉर्नर पर वन पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग कर लेंगे और राउंड शेप में बैक आर्म होल की शेप दे देंगे। फ्रंट आर्म होल के लिए अंदर की तरफ हाफ इंच पर मार्किंग कर लेंगे। फ्रंट आर्म होल और बैक आर्म होल दोनों की मार्किंग कर ली है। अब यहीं से फिटिंग की मार्किंग करेंगे। जैसे फिटिंग है थर्टी सिक्स इंच तो उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो नाइन इंच आएगा। नाइन इंच पर फिटिंग की मार्किंग कर लेंगे। अब कमर की फिटिंग की मार्किंग करेंगे। जैसे फिटिंग है थर्टी टू इंच तो उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो एट इंच आएगा। एट इंच पर कमर की फिटिंग की मार्किंग करेंगे। अब फिटिंग की दोनों मार्किंग को मिला लेंगे। अब मार्जिन की मार्किंग कर लेंगे। इस मार्किंग से आगे की साइड टू इंच पर मार्किंग करेंगे। दूसरी साइड भी टू इंच पर मार्किंग कर लेंगे। दोनों पॉइंटों को मिला लेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। फोल्डेड साइड से नेक विड्थ थ्री इंच पर मार्किंग कर लेंगे। शोल्डर की हाफ इंच डाउन मार्किंग करेंगे। इस मार्किंग को नेक मार्किंग से मिला देंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is इसकी cutting कर देंगे। मार्जिन वाली मार्किंग से इसकी cutting करना स्टार्ट कर लेंगे और आर्मोल साइड से बैक आर्मोल से इसकी cutting कर लेंगे। बाद में फ्रंट वाले पार्ट को अलग करके इसके आर्मोल की cutting कर देंगे। साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब शोल्डर की cutting कर देंगे। सेंटर में कट लगाएंगे। अब इसको ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो दोनों पार्ट की एक साथ cutting कर ली है। इसमें से बैक वाले पार्ट को निकाल देंगे। फ्रंट वाले पार्ट को सेंटर से फोल्ड कर देंगे। अब इसके आर्मोल की cutting कर देंगे। मार्किंग ऑलरेडी कर रखी है, एज it is इसकी cutting कर दी है।
अब मेन फैब्रिक पर टॉप पार्ट की cutting करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये ओपन साइड है और फोर लेयर में है। अब इसके ऊपर इनर का बैक वाला पार्ट रखेंगे। फोल्डेड साइड फोल्डेड वाला पार्ट रखेंगे। और अगर आप बिगनर्स हैं तो पहले आप इसको चारों तरफ से पिनअप कर लें, उसके बाद इसकी मार्किंग कर लें और इसकी cutting कर दें। अब इनर फैब्रिक के बिल्कुल साइड से इसकी cutting कर देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब इसको ओपन कर लेंगे। इसमें से बैक वाले पार्ट को अलग निकाल देंगे। फ्रंट वाले पार्ट को सेंटर से फोल्ड कर लेंगे। अब इसके ऊपर इनर फैब्रिक का फ्रंट वाला पार्ट रखेंगे और इसके आर्मोल की cutting कर देंगे इनर फैब्रिक के बराबर। इनर फैब्रिक के बराबर cutting कर लिया है। अब गाउन के बॉटम पार्ट की cutting कर लेंगे। बचे हुए फैब्रिक को टू लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये ओपन साइड है और इसके दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। अब इसमें से ये वाला कॉर्नर उठाएंगे और फैब्रिक को ट्रायंगल की शेप में फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे। ट्रायंगल की शेप में फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। इसमें एक कॉर्नर आ गया एक। अब गाउन के बॉटम पार्ट के ऊपर टॉप पार्ट को सेट कर लेंगे। जहाँ पर बॉटम पार्ट के ऊपर टॉप पार्ट सेट होगा उसके बिल्कुल टॉप पार्ट के बराबर मार्किंग कर लेंगे। अब टॉप पार्ट को हटा देंगे। अब इंची टेप की हेल्प से राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। टेप को कॉर्नर पर रखेंगे और मार्किंग तक 12 इंच है। कॉर्नर पर टेप को फिक्स रखेंगे और इंची टेप को घुमाते हुए 12 इंच पर मार्किंग कर लेंगे। अब सारे पॉइंटों को मिला लेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। गाउन के बॉटम पार्ट की कमर की मार्किंग कर ली है। अब गाउन के बॉटम पार्ट की लेंथ की मार्किंग कर लेंगे। जैसे गाउन की टोटल लेंथ है 54 इंच, 14 इंच का टॉप पार्ट माइनस करेंगे तो 40 इंच आएगा, प्लस 1 इंच करेंगे मार्जिन के लिए, वह दोनों साइड सिलाई में चला जाएगा। तो गाउन की टोटल लेंथ 41 इंच पर मार्किंग कर लेंगे। इस मार्किंग पर टेप रखेंगे और 41 इंच पर मार्किंग कर लेंगे। इस मार्किंग पर टेप रखते जाएंगे और 41 इंच पर मार्किंग करते जाएंगे। गाउन के बॉटम पार्ट की दोनों मार्किंग कर ली है। अब बॉटम वाली मार्किंग के सारे पॉइंटों को मिला देंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। बॉटम पार्ट की दोनों मार्किंग कर ली है। अब दोनों मार्किंग से एज it is इसकी cutting कर देंगे। पहले कमर की मार्किंग से इसकी cutting करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is इसकी cutting कर देंगे। अब दूसरी मार्किंग से इसकी cutting करेंगे।
गाउन के बॉटम पार्ट की दोनों मार्किंग से कटिंग कर ली है। अब दोनों साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब गाउन के बॉटम पार्ट को ओपन करेंगे। अब इनर फैब्रिक पर फ्रंट नेक की मार्किंग कर लेंगे। नेक विड्थ सेम थ्री इंच पर मार्किंग ऑलरेडी कर रखी है। फ्रंट नेक की लेंथ फाइव इंच पर मार्किंग कर लेंगे। यहाँ से थ्री इंच पर मार्किंग कर लेंगे। पहले एक बॉक्स क्रिएट कर लेंगे। एक बॉक्स बना लिया है। अब फ्रंट नेक की राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। पहले रफली मार्किंग करेंगे, उसके बाद मार्किंग को डार्क कर लेंगे। फ्रंट नेक की मार्किंग कर ली है। अब इसके नीचे मेन फैब्रिक को भी सेंटर से फोल्ड कर लिया है। अब इनर फैब्रिक पर और मेन फैब्रिक दोनों पर फ्रंट वाले नेक की कटिंग कर लेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is इसकी कटिंग कर देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब इसको ओपन करेंगे। मेन फैब्रिक पर और इनर फैब्रिक दोनों पर फ्रंट नेक की कटिंग कर ली है। अब बैक नेक की कटिंग कर लेंगे। बैक के इनर पार्ट को सेंटर से फोल्ड कर लिया है। Neck width same three inch पर मार्किंग कर लेंगे। बैक नेक की लेंथ सेवन इंच पर मार्किंग करेंगे। यहाँ से थ्री इंच पर मार्किंग कर लेंगे। पहले एक बॉक्स क्रिएट कर लेंगे। उसके बाद थ्री इंच पर एक मार्किंग और कर लेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ से और थ्री इंच पर जो मार्किंग करी थी, वहाँ तक राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। इस बॉक्स की लेंथ फोर इंच है तो इसका हाफ ले लेंगे, टू इंच पर मार्किंग कर लेंगे। अब इस मार्किंग को इस कॉर्नर मार्किंग से मिला देंगे और इस मार्किंग को दूसरे कॉर्नर मार्किंग से मिला देंगे। अब इस मार्किंग को डार्क कर लेंगे। तो इस तरीके से डिज़ाइनर नेक की मार्किंग कर ली है। अब इसके नीचे की साइड में मेन फैब्रिक को भी सेंटर से फोल्ड कर लिया है। एक साथ में मेन फैब्रिक पर और इनर फैब्रिक पर नेक की कटिंग कर ली है। मेन फैब्रिक को राइट साइड से रख लिया है और इनर फैब्रिक को इसके ऊपर उल्टी साइड से रख लिया है। अब फ्रंट नेक को रेडी कर लेंगे। फ्रंट नेक के मेन फैब्रिक को राइट साइड से रखेंगे और इनर फैब्रिक को इसके ऊपर उल्टी साइड से रखेंगे और हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए नेक पर और आर्म होल पर सिलाई लगा देंगे। सेम तरीके से बैक वाले पार्ट को राइट साइड से रख लिया, उसके ऊपर इनर फैब्रिक को उल्टी साइड से रख लिया है और जहाँ पर थ्री इंच की कटिंग करी थी यहाँ पर डोरी को इनर फैब्रिक के और मेन फैब्रिक के बीच में डोरी को रख देंगे दोनों साइड। अब इसके ऊपर हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए नेक के ऊपर और आर्म होल्स के ऊपर सिलाई लगा लेंगे। फ्रंट नेक के ऊपर सिलाई लगा ली है। अब इसमें छोटे छोटे से कट्स लगा लेंगे सिलाई को बचाकर, जिससे नेक ईजिली फोल्ड हो जाएगा फिनिशिंग के साथ। आर्म होल साइड भी छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे, क्योंकि गाउन को स्लीवलेस बनाएँगे। आर्म होल की दूसरी साइड भी छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे सिलाई को बचाकर। अब इनर को रॉन्ग साइड टर्न कर देंगे।
इनर को उल्टी साइड फोल्ड कर लिया है। अब इसके नेक पर, आर्म होल पर और साइड में सिलाई लगा देंगे और इनर अटैच कर लेंगे। बैक नेक के ऊपर भी सिलाई लगा देंगे और इसके आर्म होल्स पर और नीचे की साइड भी सिलाई लगा देंगे जिससे इनर अटैच हो जाएगा। बैक नेक को रेडी कर लिया है, साइड में सिलाई लगाकर इनर को अटैच कर लिया है और साथ ही साथ डोरी भी अटैच कर ली है। सेम तरीके से फ्रंट नेक को भी रेडी कर लिया है। अब दोनों पार्ट को एक दूसरे की राइट साइड फेस करते हुए रखेंगे, शोल्डर को शोल्डर से मिला लेंगे और हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए डबल सिलाई से लॉक कर लेंगे। गाउन के टॉप पार्ट के फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों को अटैच कर लिया है। गाउन के टॉप पार्ट को राइट साइड से रखेंगे। अब गाउन के टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर लेंगे। गाउन के टॉप पार्ट को राइट साइड से रख लिया है। अब इसके बॉटम पार्ट को इसके ऊपर उल्टी साइड से रखेंगे। सेंटर पॉइंट को सेंटर पॉइंट से मिला देंगे और हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा देंगे। सेम तरीके से बैक पार्ट के टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर देंगे। गाउन के टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर दिया है। अब गाउन को उल्टी साइड से टर्न कर देंगे। गाउन को उल्टी साइड से टर्न करके दोनों साइड फिटिंग की मार्किंग कर ली है। एज it is इसके ऊपर सिलाइयाँ लगा देंगे। गाउन के दोनों साइड फिटिंग की सिलाइयाँ लगा दी है। अब गाउन को बॉटम साइड से फोल्ड कर लेंगे। पहले हाफ इंच फोल्ड करेंगे, उसके बाद एक हाफ इंच और फोल्ड कर लेंगे। गाउन को चारों तरफ से इसी तरीके से फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगा लेंगे। गाउन को बॉटम साइड से फोल्ड करके फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा ली है। अब सिंपल गाउन बन के रेडी हो गया है। अब इस गाउन के कमर की साइड में एक बेल्ट रेडी कर लेंगे सेम फैब्रिक से। मैंने ये स्ट्रिप ले ली है, इस स्ट्रिप को सेंटर से फोल्ड कर लिया है। इसकी विड्थ फोर इंच है और स्ट्रिप को सेंटर से फोल्ड करने के बाद इसकी लेंथ थर्टी फाइव इंच है, यानी कि सेवेंटी इंच की ये बेल्ट बनेगी। अब इस स्ट्रिप को सेंटर से फोल्ड कर लेंगे और कॉर्नर साइड से इसकी ट्रायंगल शेप में कटिंग कर देंगे। अब इस स्ट्रिप को ओपन कर लेंगे। अब इस स्ट्रिप को उल्टी साइड से सेंटर से फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा देंगे और इसके सेंटर में दो से तीन इंच पर सिलाई नहीं लगाएंगे क्योंकि इस बेल्ट को राइट साइड से टर्न कर लेंगे। बेल्ट को सेंटर से फोल्ड करके सिलाई लगा दिया और दो से तीन इंच ओपन रखा है फैब्रिक और सीजर की हेल्प से इस बेल्ट को राइट साइड से टर्न कर लेंगे। पहले एक साइड से इसको राइट साइड से टर्न करेंगे। सेम तरीके से अब दूसरी साइड से बेल्ट को राइट साइड फोल्ड कर लेंगे। पूरी बेल्ट को राइट साइड से टर्न कर लिया है। अब इसके दोनों कॉर्नर को अच्छी तरीके से निकाल लेंगे।
बेल्ट के दोनों कॉर्नर को अच्छे तरीके से निकाल लिया है और बेल्ट के सेंटर में जो फैब्रिक ओपन था उसके ऊपर सिलाई लगा देंगे और उसके बाद बेल्ट के दोनों साइड फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा देंगे। बेल्ट को रेडी कर लिया है। अब गाउन पर लगाने के लिए दो लूप्स रेडी कर लेंगे। मैंने दो स्ट्रिप ले लिया है। इसकी लेंथ है 3.5 इंच और विड्थ है 1.5 इंच। दोनों साइड से इस स्ट्रिप को फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद एक बार और फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। मैंने तीन लूप्स बना ली है सेम तरीके से। अब मैं सिर्फ दो लूप्स ही लगाऊंगी। कमर की जो साइड की सिलाई लगा रखी है वहाँ पर रखेंगे लूप्स को। हाफ इंच इस लूप्स को अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और दूसरी साइड से भी हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और तीन से चार सिलाई लगाकर इसको लॉक कर देंगे। सेम तरीके से दूसरी साइड भी दूसरी लूप्स को अटैच कर लेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाकर इसको लॉक कर लेंगे। आप चाहो तो इसके बैक के सेंटर में भी एक लूप्स लगा सकते हो, बट मैं सिर्फ दो ही लूप्स लगाऊंगी। गाउन के दोनों कमर की साइड लूप्स अटैच कर ली है। अब बेल्ट को इसके अंदर से इंसर्ट कर लेंगे। अब इस बेल्ट का नोट बना के इसको रेडी कर लेंगे। और मैंने सिंपल लटकन भी बनाई है और बेल्ट रेडी हो गई है। फाइनली अम्ब्रेला लॉन्ग गाउन बन के रेडी हो गया है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप किसी भी साइज़ के अम्ब्रेला गाउन की cutting और stitching कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। अगर आपको कहीं पर भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगी। मेरी वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you so much. अगर इसी तरीके से अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को SUBSCRIBE कर देना और साइड में बने हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे जब भी मैं अपनी नई वीडियो डालूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।